मुख्यमंत्री पुष्कर सिंह धामी की भ्रष्टाचार मुक्त शासन की मुहिम रिश्वतखोरों के लिए काल साबित हो रही है। तीन साल से कम समय में विजिलेंस ने रिकॉर्ड सत्तावन ट्रैप कर अड़सठ भ्रष्टाचारियों को जेल भेजा है। भ्रष्टाचारियों पर यह कार्रवाई भ्रष्टाचार मुक्त ऐप 1064 की लॉन्चिंग के बाद तेज हो गई है। ऐप पर अब तक करीब 973 विजिलेंस और नॉन विजिलेंस की शिकायतें दर्ज हुई हैं। इनमें से भ्रष्टाचार से जुड़ी 38 शिकायतों पर विजिलेंस जांच कर रही है, जबकि नॉन विजिलेंस से जुड़ी शिकायतें संबंधित विभागों को भेज दी गई हैं। मुख्यमंत्री धामी का साफ संदेश है कि भ्रष्टाचारी चाहे छोटा हो या बड़ा, सबकी जगह जेल में होती है। तेईस साल के उत्तराखंड में जहां भ्रष्टाचार से जुड़े दो सौ इक्यासी ट्रैप में कुल 303 गिरफ्तार हुए हैं, उनमें अकेले मुख्यमंत्री पुष्कर सिंह धामी के तीन साल के कार्यकाल में रिकॉर्ड सत्तावन ट्रैप कर विजिलेंस ने अड़सठ भ्रष्टाचारियों को सलाखों के पीछे पहुंचाया है। विजिलेंस की इस कार्रवाई में तेरह से ज्यादा सरकारी कर्मचारी और बड़े अधिकारी भी शामिल हैं। भ्रष्टाचार मुक्त उत्तराखंड की मुहिम को आगे बढ़ाते हुए विजिलेंस ने भी 1064 ऐप पर मिली भ्रष्टाचार से जुड़ी शिकायतों पर ताबड़तोड़ कार्रवाई कर भ्रष्टाचारियों को गिरफ्तार किया। विजिलेंस इस साल अब तक रिकॉर्ड 23 ट्रैप कर 30 को जेल भेज चुकी है। मुख्यमंत्री पुष्कर सिंह धामी खुद इस तरह के मामलों की लगातार समीक्षा भी कर रहे हैं और नजर भी रख रहे हैं।